हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल 1DayExamTarget पर। जैसा कि आप सभी को पता है, दोपहर के तीन बजे हम कवर कर रहे हैं प्रेजेंट टाइम में एनसीईआरटी जीएस। तो आप सभी को पता होगा कि एनसीईआरटी के पूरे तीन हज़ार क्वेश्चन की सीरीज हमने स्टार्ट की है, जिसे हम कंटिन्यू कर रहे हैं और ये जल्दी ख़त्म होने वाली भी है। तो जितने वीडियोस इससे पहले अपलोड हो चुके हैं, सभी मैंने प्लेलिस्ट बना रखा है। प्लेलिस्ट आप लोग कम्युनिटी पर चेक कर सकते हैं, हम उसका जो पूरा लिंक है वो शेयर कर देंगे। और साथ ही साथ आप नीचे यहाँ पर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी चेक कर सकते हैं कि पूरा जितना भी एनसीईआरटी का ये होगा, मतलब पूरी लिस्ट बनी हो, उसका लिंक हम शेयर कर देंगे। तो नीचे जा करके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कर सकते हैं और मैसेज भी एक पिन करके छोड़ देंगे, ठीक है। और आप सभी को बता दें, देखिए अगर आप एनसीईआरटी अलग से पढ़ेंगे तो पढ़ेंगे, फिर उसके बाद नोट्स बनाएंगे, सारी चीज़ें करेंगे तो मेहनत भी लगेगा, टाइम भी लगेगा। लेकिन ये आपकी मेहनत और टाइम दोनों को सेव किया जा रहा है, क्वेश्चन के रूप में सारी चीज़ें प्रोवाइड कराई जा रही हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये क्वेश्चन बस आपकी एनसीईआरटी से उठा करके हमने नहीं बना दिया। एनसीईआरटी से क्वेश्चन जो लिया है वो पहली बात तो उस टॉपिक से जितने भी डिफरेंट एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए हैं वो हमने कवर किए हैं। तो आपके एग्जाम में भी ऐसे ही क्वेश्चन आ जाएंगे। कहने का मतलब जो डिफरेंट एग्जाम में पूछे गए उस टॉपिक से रिलेटेड वही तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है भाई। जैसे अब सिंपल सी बात है, अगर हम यहाँ पर आज देखेंगे परिवहन और पत्तन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, तो परिवहन से रिलेटेड जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिफरेंट एग्जाम में पूछा गया है वही तो एग्जामिनर इसमें भी पूछेगा ना। तो इस तरीके से क्वेश्चन बनाया गया है। माइन्यूट ऑब्जर्वेशन के साथ ये वीडियो तैयार किया गया और इस वीडियो को तैयार करने में काफ़ी टाइम लगा है। तो आप लोग जो मेहनत आपको अलग से करनी वो करने की ज़रूरत नहीं, यहाँ पर हम कंप्लीट कर रहे हैं। बस आपको एक गोल अपना फिक्स करना है, एक टारगेट डेली का बनाना है, उसे अचीव करना है और ऐसे ऐसे करके आपको अपने लक्ष्य की तरफ बढ़ना है। ईमानदारी दिखाएंगे, जब भी आप एक कदम चलेंगे आपसे हम हमेशा एक कदम आगे ही मिलेंगे। आपका तो छोटा सा लक्ष्य है ना कि आपको अपनी नौकरी पा लेनी है। मेरा तो लक्ष्य आपसे बहुत ही बड़ा है कि जितने भी हमारे स्टूडेंट लेबोरियस हैं, जितने मेहनती हैं, सबको नौकरी दिलवाना, जितने भी ज़रूरतमंद स्टूडेंट हैं सबको नौकरी दिलवाना, ये मेरा लक्ष्य है। तो आपसे तो बहुत ही बड़ा है ना, अगर आप एक कदम चलेंगे तो आपसे एक कदम आगे ही हम चलेंगे। हमेशा मेहनत से हम कभी नहीं डरते हैं और ये एक तरीके से मेरा पैशन है। जितने भी स्टूडेंट पुराने मेरे जुड़े हुए हैं वो जानते हैं कि मैं बारह एक दो बजे तक तैयारी करवाती थी रात के, जब सब सो जाते थे। अगर पढ़ने वाले स्टूडेंट तैयार रहते थे तो मेरी क्लासेस इतनी बजे तक चलती थी। तो चलिए बिना किसी देरी के क्लास को स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पर है। क्वेश्चन है, राजस्थान का वह राष्ट्रीय राजमार्ग जो स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना और पूर्वी पश्चिमी कॉरिडोर दोनों का हिस्सा है, विकल्प कौन सा सही होता है?
ऑप्शन यहाँ पर हमारा सही हो जाता है ऑप्शन बी, राष्ट्रीय राजमार्ग 76। तो राजस्थान का राष्ट्रीय राजमार्ग 76 जो कि ओल्ड है, यह स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना और पूर्वी पश्चिम गलियारा दोनों का हिस्सा है। राष्ट्रीय राजमार्ग 76 जो है ये पिंडवार, उदयपुर, कोटा, शिवपुरी, झांसी, बांदा, प्रयागराज, मिर्जापुर तक ये जाता था। वर्तमान में ये किसका भाग है? वर्तमान में ये N H twenty seven E W east west का भाग है। ठीक है, अब यहाँ पर बात आ जाती है, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सा वर्ड यूज किया गया, स्वर्णिम चतुर्भुज। दो वर्ड हैं वैसे, तो स्वर्णिम चतुर्भुज की बात की जा रही है। तो स्वर्णिम चतुर्भुज क्या है इसके बारे में हम डिटेल में देखते हैं। यहाँ से आपका क्वेश्चन बन जाता है बहुत ही अच्छा सा। ठीक, जीएस से रिलेटेड अगर हम कुछ देख रहे हैं, कुछ नया मिल जाता है तो उसके बारे में हम डिटेल में ज़रूर देखेंगे। चलिए देख लेते हैं डिटेल में।
अब यहाँ पर हम स्वर्णिम चतुर्भुज के बारे में जानेंगे। स्वर्णिम चतुर्भुज यहाँ पर देखिए, ये भारत का एक प्रसिद्ध राजमार्ग है जो कई औद्योगिक, सांस्कृतिक एवं कृषि संबंधी नगरों को जोड़ता है। इसका आकार बहुत सीमा तक ऐसे चतुर्भुज के समान दिखता है, तो इस वजह से इसका नाम चतुर्भुज है। इसमें जो प्रमुख नगर आते हैं वो आपके एग्जाम में पूछा जाता है, इसे हम डिटेल में आगे देखेंगे। तो एक बार यहाँ पर भी आप देख सकते हैं। और आपको बता दें, ये परियोजना भारत की सबसे बड़ी और विश्व की पांचवी सबसे बड़ी राजमार्ग परियोजना है। और 2001 में भारत के स्वर्गीय भूतपूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी के द्वारा ये शुरू की गई थी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। यहाँ पर देखिए, वर्ष उन्नीस सौ पंचानवे में उस समय के जो प्रधानमंत्री थे अटल बिहारी वाजपेयी ने देश के चार बड़े महानगरों, जिसमें है दिल्ली, मुंबई, कोलकाता और चेन्नई, को चार से छह लेन वाले राजमार्गों के नेटवर्क से जोड़ने की एक योजना बनाई। और मैप पर देखे जाने पर यह जो राजमार्ग है इस तरीके से चतुर्भुज के समान दिखाई देता है। अभी आपको हम मैप में मैप में दिखाएंगे और इसी वजह से इसका नाम पड़ गया था स्वर्णिम चतुर्भुज। अब इसके बारे में कुछ डिटेल फैक्ट देखेंगे। वर्ष उन्नीस सौ निन्यानवे में योजना बनकर पूरी हुई और वर्ष 2001 में आधिकारिक रूप से इसके निर्माण कार्य की शुरुआत की गई और वर्ष 2012 में जाकर ये परियोजना पूर्ण हुई। स्वर्णिम चतुर्भुज योजना के तहत बने इस राष्ट्रीय राजमार्ग की कुल लंबाई कितनी है? 5846 किलोमीटर और इसके निर्माण में लगभग छः खरब रुपए का खर्च आया। और ये परियोजना भारत की सबसे बड़ी है और दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी परियोजनाओं में शामिल है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका बनता है। ठीक है, काफ़ी क्वेश्चन यहाँ से आपके तैयार हो गए हैं। और आगे यहाँ पर देखेंगे, स्वर्णिम चतुर्भुज राजमार्गों के अंतर आने वाले जो प्रमुख राज्य हैं वो कौन-कौन से हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो स्वर्णिम चतुर्भुज राजमार्ग देश के लगभग तेरह राज्यों के मध्य से होकर के गुजरता है। ये राज्य, ये राष्ट्रीय राजमार्ग दिल्ली, महाराष्ट्र, पश्चिम बंगाल, तमिलनाडु, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, गुजरात, कर्नाटक, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश राज्यों से होकर के जाता है। अब यहाँ पर हम नगर के बारे में भी देखेंगे, जो इम्पोर्टेंट नगर इसमें आते हैं बीच में।
अब यहाँ पर देखिए स्वर्णिम चतुर्भुज राजमार्गों के अंतर्गत आने वाले जो प्रमुख नगर हैं, ये आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से बनता है, अभी आप आगे देखेंगे। तो इस राष्ट्रीय राजमार्ग ने देश के प्रमुख चार शहरों जैसे दिल्ली, मुंबई, कोलकाता और चेन्नई के अलावा भी कई प्रमुख बंदरगाहों और शहरों को ये इसने जोड़ रखा है, जैसे भुवनेश्वर, जयपुर, कानपुर, पुणे, सूरत, गुंटूर, विजयवाड़ा, विशाखापत्तनम, अहमदाबाद और बेंगलुरु, ये सभी शामिल हैं। और जब भी पूछा जाता है ये जो फेमस शहर है ना, उनको पूछा जाता है, उनके बारे में पूछा जाता है जो प्रमुख नगर हैं। और यहाँ पर आपको बताते हैं किस तरीके से ये चतुर्भुज लगता है, ठीक है। तो ये देखिए यहाँ पर ये ऐसे, तो ये है दिल्ली, ये मुंबई, चेन्नई, कोलकाता। तो इस तरीके से यहाँ पर जुड़ा हुआ है। तो ये देखिए स्वर्णिम चतुर्भुज हुआ और ये दिल्ली, मुंबई, चेन्नई और ये रहा कोलकाता। तो इस तरीके से ये पूरा कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो चुका होगा स्वर्णिम चतुर्भुज वाला। पूरा मैप में भी आप लोगों ने देख लिया, इस तरीके से चतुर्भुज टाइप में बन चुका है, नहीं चार भुजाएं हैं, तो इसलिए ये स्वर्णिम चतुर्भुज कहा जाता है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पर। हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक स्वर्णिम चतुर्भुज से जुड़ा नहीं है? ध्यान दीजिएगा, जब भी क्वेश्चन पढ़िए पूरा क्वेश्चन आपको पढ़ना है। तो कौन सा स्वर्णिम चतुर्भुज से जुड़ा नहीं है? बेलगाम, सूरत, गुंटूर या नागपुर? ऑप्शन यहाँ पर हमारा डी सही हो जाता है, नागपुर, ऑप्शन डी। तो ये जितने विकल्प दिए गए हैं, नागपुर स्वर्णिम चतुर्भुज से नहीं जुड़ा हुआ है। नागपुर उत्तर, ध्यान दीजिएगा, उत्तर दक्षिण गलियारा से जुड़ा हुआ है, उत्तर दक्षिण गलियारा से ये जुड़ा हुआ है। और यहाँ पर सूरत है, पुणे है, गुंटूर है, ये सभी स्वर्णिम चतुर्भुज से जुड़े हुए हैं। अगले क्वेश्चन पर हम आ जाते हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित नगरों में से स्वर्णिम चतुर्भुज एवं पूर्व पश्चिम गलियारा के मिलन बिंदु पर स्थित है। ग्वालियर है, उदयपुर है, आगरा या वाराणसी। ऑप्शन यहाँ पर हमारा कौन सा सही होगा? ऑप्शन बी सही हो जाता है। सभी क्वेश्चन जितने आप देख रहे हैं नॉर्मल नहीं है, सभी स्टैंडर्ड क्वेश्चन है और सभी डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम में पूछे गए हैं और सभी क्वेश्चन आपके एनसीईआरटी से मैच करते हुए क्वेश्चन है, सभी एनसीईआरटी से लिए गए क्वेश्चन है। और इसमें से भी बाद में ये देखा गया कि कौन-कौन से क्वेश्चन डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम में पूछे गए हैं, किस तरीके से पूछे गए हैं। तो सब कुछ ध्यान में रखते हुए ये पूरा वीडियो मैंने बनाया है। बहुत ही मेहनत लगती है इस वीडियो को बनाने में। तो आप लोग एक बार जल्दी से फटाफट से वीडियो को लाइक करेंगे, दोस्तों में लिंक को शेयर कर देंगे जिससे कि सभी तक वीडियो पहुंचे। बस आपको इतना ही करना है और बाकी कॉन्सेंट्रेट होकर के रिप्लाई करते रहिए। यहाँ पर आप ध्यान से देखिएगा, पूर्व पश्चिम गलियारा ये किसको किससे जोड़ता है? पूर्व पश्चिम गलियारा असम के सिलचर से लेकर के गुजरात के पोरबंदर तक जाता है। यानी कि असम, ये एक मिनट, हम स्पेस का नाम लिखते पहले, सिलचर जो कि कहाँ पर है? असम में, ठीक है। और पोरबंदर ये कहाँ पर है? पोरबंदर ये है गुजरात में। तो पूर्व पश्चिम गलियारा, पूर्व इधर की तरफ है और पश्चिम इधर की तरफ। तो पूर्व में यहाँ पर सिलचर है जो कि असम में है, ये जोड़ता है किसे? गुजरात के पोरबंदर में।
तो पूर्व पश्चिम गलियारा सिलचर को पोरबंदर से जोड़ता है। जबकि अगर उत्तर दक्षिण की हम बात करते हैं, उत्तर दक्षिण गलियारा, चलिए अब उत्तर दक्षिण की तरफ आ जाते हैं। पूर्व पश्चिम यहाँ पर कंप्लीट हो गया, अब यहाँ पर उत्तर और दक्षिण की बात करते हैं। तो उत्तर दक्षिण गलियारा किससे किसको जोड़ता है? श्रीनगर, श्रीनगर को जोड़ता है किससे? कन्याकुमारी से। श्रीनगर जम्मू कश्मीर में, कन्याकुमारी तमिलनाडु में। तो पूर्व पश्चिम और उत्तर दक्षिण और स्वर्णिम चतुर्भुज आपको मैंने बताया ही है। ठीक है, क्लियर हो चुका होगा। आ जाते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हमारा अगला क्वेश्चन आप सभी के लिए, निम्नलिखित में से कौन सा नगर राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या सेवन पर स्थित नहीं है? वाराणसी, कन्याकुमारी, नागपुर, कोयम्बटूर। ऑप्शन यहाँ पर हमारा डी सही हो जाता है, कोयम्बटूर। तो राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या सात जो कि ओल्ड है, एन एच सेवन, ये कहाँ से कहाँ तक था? ये वाराणसी से लेकर के, वाराणसी से लेकर के कहाँ तक है? कन्याकुमारी। ठीक है, वाराणसी से कन्याकुमारी तक था और ये कोयम्बटूर से नहीं गुजरता था। वर्तमान में भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन है? एन एच ट्वेंटी सेवन ये है। इसकी लंबाई कितनी है? चार हजार एक सौ बारह दशमलव छह दो किलोमीटर है। और ये कहाँ से कहाँ तक जाता है? पोरबंदर जो कि गुजरात में, आपको मैंने बताया अभी, से लेकर के सिलचर जो कि है असम में, सिलचर तक ये जाता है N H twenty seven. Clear है? चलिए अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं। नेक्स्ट है हमारा अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या दो किन दो नगरों को जोड़ती है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मुंबई चेन्नई, दिल्ली कोलकाता, आगरा मुंबई या कोलकाता मुंबई। ऑप्शन यहाँ पर हमारा बी सही हो जाता है, दिल्ली से कोलकाता को। ऑप्शन यहाँ पर बी सही हो जाता है। राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या दो एन एच टू जो ओल्ड है, ये दिल्ली को कोलकाता से जोड़ती है। वर्तमान में N H two, N H two किसमें बदल चुका है? एन एच नाइनटीन में। ये सारी चीज़ें हम डिटेल में इसलिए बता रहे हैं क्योंकि सारी चीज़ें आपको पता चल जाए, तैयार हो जाएं। तो वर्तमान में ही N H two N H nineteen में बदल गया है, जो कि आगरा से कोलकाता को जोड़ता है। ध्यान दीजिएगा, आगरा से कोलकाता को जोड़ता है। लेकिन जब क्वेश्चन इस तरीके से पूछा जाए तब भी आपको कंफ्यूज नहीं करना है, क्योंकि ये सारे इतने ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं जिसमें कंफ्यूज होने के चांसेस होते हैं, जिसमें फंसने के चांसेस होते हैं और कोर्ट कोर्ट का मतलब चलता रहता है। तो आपको दोनों तरीके से चीज़ें पता होनी चाहिए, जो ओल्ड है वो भी और जो न्यू है वो भी। आपको हम दोनों चीज़ें बता रहे हैं, ऐसा नहीं कि एक बता करके एक छोड़ दे रहे हैं। ठीक है, तो अब ये एन एच नाइनटीन में बदल चुका है, जो आगरा से कोलकाता को जोड़ता है, जिसकी लंबाई कुल कितनी है? एक हज़ार दो सौ उनहत्तर दशमलव सात एक किलोमीटर है। यह उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड और पश्चिम बंगाल से गुजरता है। ध्यान रखिएगा, जितनी चीजें हम आपको बताते चलते सभी इंपॉर्टेंट होती हैं। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। अगला है, भारत के किस क्षेत्र में पक्की सड़कों का घनत्व सर्वाधिक है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भारत के किस क्षेत्र में? ऑप्शन यहाँ पर हमारा कौन सा सही होगा? आराम से आप लोग ऑप्शन चूज करिए। तो विकल्प यहाँ पर हमारा बी सही हो जाता है, प्रायद्वीपीय पठार में। तो दिए गए जो विकल्प हैं इसमें से प्रायद्वीपीय पठार में पक्की सड़कों का घनत्व सर्वाधिक। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित किस प्रदेश में रेल मार्ग का सबसे बड़ा जाल बिछा हुआ है? किस प्रदेश में रेल मार्ग का सबसे बड़ा जाल बिछा हुआ है? ऑप्शन यहाँ पर हमारा सही हो जाता है option C, Uttar Pradesh. Option C सही होता है। देखिए 2018 से 19 के अंत तक, अभी डाटा तो नहीं आया है लेकिन जो ये पुराना डाटा है 2018 से 2019 तक, यहाँ तक, और उसके बाद 2020 तक का ये कोविड वगैरह पैंडमिक की वजह से सारा डाटा नहीं आ सका है, तो 18 और 19 के अंत तक भारत के प्रमुख प्रदेशों में रेल मार्गों की लंबाई के अगर हम मतलब उसके अनुसार बात करते हैं डाटा 2018-19 के, तो उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा रेल मार्ग का जाल बिछा हुआ है। अब आपको यहाँ पर एक एक करके हम बताते चलते हैं, देख, देखते जाइएगा ध्यान से। उत्तर प्रदेश में 8,823 किलोमीटर पूरा इसका जाल फैला हुआ है। फिर बात करते हैं राजस्थान की, राजस्थान में 5,937 किलोमीटर, ठीक है। फिर क्रम से देख रहे हैं महाराष्ट्र में, फिर महाराष्ट्र की बात करते हैं तो महाराष्ट्र में 5,819 किलोमीटर। फिर आंध्र प्रदेश की बात करते हैं तो आंध्र प्रदेश में 3,822 किलोमीटर है। और पश्चिम बंगाल में, इससे पहले पश्चिम बंगाल का देख लेना था, तो 4,230 किलोमीटर। तो यहाँ पर हमने एक एक करके देख लिया, उत्तर प्रदेश भी देख लिया, यहाँ पर आंध्र प्रदेश में जो विकल्प में दिए गए हैं तो वो हम लोग क्रम से यहाँ पर देखे हैं। आंध्र प्रदेश है, महाराष्ट्र है, पश्चिम बंगाल है और साथ में एक मैंने आपको राजस्थान भी बता दिया। तो उत्तर प्रदेश इसमें सबसे अधिक है। क्लियर है, बस ये पॉइंट है। और सारा जितना मैंने बताया विकल्प के अकॉर्डिंग बताया कि विकल्प में जो जो है उसमें कि, किसकी लंबाई है, ठीक है, किसकी कितनी लंबाई है। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं, नेक्स्ट है। कोंकण रेलवे निम्नलिखित राज्यों में से किस राज्य से नहीं गुजरती है? जो कोंकण रेलवे होती है,
Option B, Kerala. Option B सही होता। कोंकण रेलवे लाइन का प्रारंभ महाराष्ट्र से, महाराष्ट्र में, महाराष्ट्र के रोहा से रोहा से स्टार्ट होता है, कर्नाटक तक जाता है, कर्नाटक के मैंगलोर तक जाता है, कर्नाटक के मैंगलोर तक ये जाता है और लगभग कितनी दूरी तय करता है? सात सौ साठ दशमलव एक किलोमीटर की दूरी ये तय करके ये समाप्त हो जाता है। और ये महा, ये मार्ग जो है महाराष्ट्र, गोवा महाराष्ट्र, गोवा और कर्नाटक से होकर के गुजरता है। और विकल्प बी इसमें आता नहीं तो इसलिए ऑप्शन आपका बी सही हो जाता है। किस राज्य से होकर के नहीं गुजरता तो विकल्प आपका यहाँ पर बी सही हो जाता है, केरला। ठीक, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन है, गंगा नदी नौ परिवहन हेतु उपयुक्त है। नौ परिवहन हेतु उपयुक्त है कहाँ से कहाँ तक के बीच में? नौ परिवहन क्या है? जल मार्ग जो है। ऑप्शन यहाँ पर कौन सा सही होगा? नौ परिवहन हेतु उपयुक्त है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, मोस्ट इंपॉर्टेंट। अच्छा, आप लोग जरूर बताइएगा आपको क्वेश्चन कैसे लग रहे हैं, अपना फीडबैक देना बिल्कुल भी ना भूलिएगा, ठीक है। हम पूरी कोशिश करेंगे हमेशा, आप जितना चलेंगे उससे एक भी कदम हम पीछे नहीं रहेंगे, इतना समझ लीजिए। अगर आप लोग शिक्षक बनना चाह रहे हैं, शिक्षक बनने का आपका सपना है, तो उससे बड़ा सपना मेरा है। मेरे लिए एक स्टूडेंट को पास कराना सपना मेरा नहीं है, मेरे लिए आपसे बड़ा सपना है। मेरे लिए तो और भी मेहनत की ज़रूरत है, तो हम आप लोगों से ज़्यादा मेहनत करने के लिए तैयार हैं। मेहनत से हम कभी नहीं भगते हैं। ये ये हमें कॉन्फिडेंस देता है, हमें संतोष देता है, हमें अच्छा लगता है, सेटिस्फैक्शन फील कराता है, ठीक है। तो चलिए, विकल्प यहाँ पर हमारा सही हो जाता है कौन सा? वेरी गुड, इलाहाबाद से हल्दिया तक। तो गंगा नदी नौ परिवहन हेतु इलाहाबाद, जो कि वर्तमान में जिसका नाम है प्रयागराज, तो प्रयागराज से हल्दिया तक ये उपयुक्त है और ये राष्ट्रीय जलमार्ग के अंतर्गत आता है। अब देखिए, एक होता है राष्ट्रीय राजमार्ग, नेशनल हाईवे जिसे कहते हैं, तो लेकिन जब राष्ट्रीय राजमार्ग की बात आती है तो इसे कहा जाता है N W national waterway, N W national waterway, ठीक है, राष्ट्रीय जलमार्ग। तो ये राष्ट्रीय जलमार्ग के अंतर्गत आता है। और आपको बता दें, राष्ट्रीय जलमार्ग एक, national waterway first, national waterway यानी कि राष्ट्रीय जलमार्ग फर्स्ट, नेशनल वाटरवे फर्स्ट, जो कि गंगा भागीरथी हुगली नदी तंत्र से संबंधित है। तो ये 1620 किलोमीटर, कितना? 1620 किलोमीटर लंबा यह जलमार्ग कहाँ कहाँ से होकर के गुजरता है, ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है। उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड और पश्चिम बंगाल राज्य में पूरा ये फैला हुआ है। क्लियर है? अगले क्वेश्चन पर आते हैं, नेक्स्ट है।
यहाँ पर हमारा अगला क्वेश्चन आ जाता है। ये क्वेश्चन आपका बंदरगाह से रिलेटेड है, पत्तन। तो निम्नलिखित समुद्री बंदरगाहों में से भा, कौन भारत के पश्चिमी तट पर अवस्थित नहीं है? अब ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है तो इसका मतलब आपको डिटेल में जानकारी होनी चाहिए। पश्चिमी तट पर कौन है, पूर्वी तट पर कौन है, किस तरीके से क्या है अलग अलग तट पर, ठीक है। तो अब कांडला है, विशाखापत्तनम है, मुंबई है, कौन सा ऑप्शन सही होता है? ऑप्शन यहाँ पर आपका बी सही हो जाता है, विशाखापत्तनम, ऑप्शन बी। तो विशाखापत्तनम बंदरगाह भारत के पूर्वी तट पर स्थित है और ये जानते रहिए, पूछा जाता है ये कैसा बंदरगाह है, तो ये प्राकृतिक बंदरगाह है, ठीक है। पहला क्वेश्चन यहाँ पर साइड वाला ये तैयार हो जाता है। और आपको बता दें यहाँ पर पूछा जाता है यहाँ से कौन सी पहाड़ी निकली हुई है, तो यहाँ डॉल्फिन नोज नामक पहाड़ी निकली है, डॉल्फिन नोज, डॉल्फिन नोज। तो ये जो प्राकृतिक बंदरगाह है यहाँ डॉल्फिन नोज नामक पहाड़ी निकली है, जिससे यह बंदरगाह मानसून से लगभग अप्रभावित रहता है और इतना बढ़िया प्राकृतिक ये बंदरगाह है, मतलब इस पर मानसून का कोई असर नहीं पड़ता है। और एक क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि भारत का सबसे गहरा बंदरगाह कौन सा है, तो विशाखापत्तनम, ये भारत का सबसे गहरा बंदरगाह है, ठीक है। और आपको बता दें यहाँ पर जो मुंबई है, कांडला है और मरमा गांव है, ये भारत के पश्चिमी तट पर, किस तट पर? पश्चिमी तट पर स्थित बंदरगाह है, जिसमें से आपका क्वेश्चन कांडला से रिलेटेड पूछा गया था पिछले सुपर टेट में, और कांडला से रिलेटेड पूछा गया था। और ये कौन सा क्वेश्चन पूछा गया था आपको हम बता देते हैं। पहली बात तो ये जानिए ये कहाँ पर है, तो कांडला, पहली बात तो ये जान गए पश्चिमी तट पर है, और कांडला गुजरात में कच्छ की खाड़ी के तट पर ये स्थित है। और ये कैसा बंदरगाह है? ये ज्वारीय बंदरगाह, यही पूछा गया था, ज्वारी बंदरगाह, क्वेश्चन आपका यही था, ज्वारी बंदरगाह है ये, ठीक है। और ये जो मुंबई बंदरगाह है ये महाराष्ट्र में स्थित है और एक द्वीप है जिसका नाम है सालसेट द्वीप, तो सालसेट द्वीप पर ये स्थित है और देश का सबसे बड़ा बंदरगाह है मुंबई, ठीक है। मरमा गांव जिसे हम मोरमू गांव भी कहते हैं, चलिए आपको लिख के बता देते हैं, मोरमू गांव, तो मोरमू गांव ये गोवा में स्थित है, ठीक है। और ये कहाँ पर स्थित है गोवा में, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी पूछा गया है। तो ये जो मारमा गांव है ये गोवा की जुआरी नदी, जुआरी नदी के ज्वार नदमुख में स्थित बंदरगाह है, जुआरी नदी के ज्वार नदमुख में स्थित ये बंदरगाह है। क्लियर है? चलिए, इतने सारे पॉइंट जितने आपको हम साइड में बताते हैं वो तो बिल्कुल भी नहीं जोड़ते हैं, तो आप लोग जरूर जोड़ करके अपनी जी के जी एस को स्ट्रॉन्ग करिए, क्योंकि सुपर टेट में दो ही सबसे ज़्यादा स्कोरिंग पॉइंट है। अगर आपके ये स्ट्रांग हो जाते हैं पॉइंट, मतलब दो सब्जेक्ट, एक करंट अफेयर और दूसरा जी एस, बहुत ही ज़्यादा स्कोरिंग है। और बाकी आप लोगों ने जो भी पढ़ा है वो पिछला ही अप्लाई करिए, ठीक है, यही चीज़ें करंट बदलता रहता है। बाकी जीएस हमेशा, अब जीएस में जो क्वेश्चन पूछा जा रहा है उसका पैटर्न ये बदल चुका है कि वो नॉर्मल पैटर्न वाले जो क्वेश्चन बार-बार रिपीट होते हैं वो नहीं आते हैं, कभी भी नहीं आते। जो आपको अच्छे लगने वाले क्वेश्चन इंटरेस्टिंग वो नहीं आते हैं, अच्छे क्वेश्चन आते हैं, अच्छे लेवल के आते हैं। और आपको क्या लगता है ये टीचिंग की जॉब पाना अब आसान है? नहीं है। बात डराने की नहीं है, बात आपको अलर्ट करने की है, आपको सजग करने की, आपको एकदम से जागरूक बनाने की है और आपको एकदम से अपने लक्ष्य के प्रति डेडिकेट होने के लिए बार-बार मोटिवेट करते हैं, इसलिए आपको सच्चाई से रूबरू करवाने की कोशिश करते हैं, बस और कुछ नहीं। डराने की बात बिल्कुल नहीं, आपको तैयार करते हैं कि सच्चाई के नज़दीक आप पहुंच सकें। ठीक है, तो चलिए अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं। नेक्स्ट है, निम्नांकित पत्तनों में से कौन लैगून पर विकसित किया गया है? लैगून पर विकसित, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भाई, बहुत ही ज्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। निम्नलिखित पत्तनों में से कौन लैगून पर विकसित किया गया है? कोच्चि, विशाखापत्तनम, मुंबई या चेन्नई? ऑप्शन यहाँ पर हमारा ए सही हो जाता है, कोच्चि। कोच्चि पत्तन ये लैगून पर विकसित किया गया है। कहाँ पर है आपको डिटेल में बताते हैं। कोच्चि पत्तन केरल, केरल में है। किस राज्य में है? तो सबसे पहले ये जानिए, केरल में है। किस तट पर है? मालाबार तट पर है। ठीक है, किस लैगून पर है? तो मालाबार तट के बेम्बनाद, बेम्बनाद लैगून झील पर ये विकसित किया गया है। तो जो कोच्चि पत्तन है केरल के मालाबार तट पर, ठीक है, बेम्बनाद लैगून झील पर ये विकसित किया गया है। और,
और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है, इसे अरब सागर की रानी के नाम से भी जाना जाता है, ये भी आप जानते रहिए। और यह एक प्राकृतिक पत्तन है, तो पत्तन के प्रकार में ये जानते रहिए प्राकृतिक पत्तन है और इसे अरब सागर की रानी के रूप में भी जाना जाता है। कहाँ पर है, किस राज्य में, तो केरल है, और किस तट पर है, तो मालाबार तट है। इतने सारे क्वेश्चन आपके यहाँ पर तैयार हो जाते हैं, कहीं से भी क्वेश्चन इसमें से पूछा जा सकता है। और बात करते हैं विशाखापत्तनम, तो विशाखापत्तनम बंदरगाह भारत के पूर्वी तट पर स्थित देश का सबसे गहरा बंदरगाह है। मुंबई बंदरगाह आपको मैंने बताया सालसेट द्वीप पर स्थित है, देश का सबसे बड़ा बंदरगाह है। चेन्नई बंदरगाह ये देश का दूसरा सबसे बड़ा बंदरगाह है। पहला सबसे बड़ा बंदरगाह कौन सा है? मुंबई है। ठीक, चलिए अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन, कोझिकोड बंदरगाह भारत के किस प्रदेश में स्थित है? कोझिकोड उड़ीसा में, केरल में, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु। ऑप्शन यहाँ पर हमारा बी सही हो जाता है, केरल में। ऑप्शन बी, ऑप्शन बी सही होता है, केरल में है। तो कोझिकोड बंदरगाह भारत के केरल राज्य में स्थित है और ये मालाबार तट पर स्थित है, ये जानते रहिए। अगर तट आपसे पूछा जाता है तो मालाबार तट आप बताएंगे, मालाबार तट पर है। और कोझिकोड का प्राचीन नाम क्या था? तो कोझिकोड का प्राचीन नाम है कालीकट। ठीक, आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन आप सभी के लिए,
जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह किस राज्य में स्थित है? गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा या आंध्र प्रदेश? ऑप्शन यहाँ पर हमारा बी सही हो जाता है, महाराष्ट्र में, ऑप्शन बी। तो आपको यहाँ जानना है जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह महाराष्ट्र राज्य में मुंबई से 14 किलोमीटर दूर है और इसे एक सहायक बंदरगाह के रूप में स्थापित किया गया है। अगर आपसे आधुनिकतम सुविधाओं से संपन्न बंदरगाह की बात कर पूछी जाए तो आप जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह पर टिक करेंगे। तो भारत में आधुनिकतम सुविधाओं से संपन्न ये पहला बंदरगाह है जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह, जो कि है महाराष्ट्र में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। आते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, भारत में निम्न में से कौन सबसे बड़ा रसायन सामग्री के आयात निर्यात वाला बंदर बंदरगाह बन रहा है? कोचीन है, विशाखापत्तनम है, मुंबई है या दाहेज है? ऑप्शन यहाँ पर हमारा डी सही हो जाता है, दाहेज। ऑप्शन डी सही होता है, ठीक है, ऑप्शन डी सही हो जाता है, ठीक है। दाहेज ये है कहाँ पर, किस राज्य में है ये? तो ये गुजरात, पहली बात तो ये जानिए गुजरात राज्य में, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो गुजरात के किस जिले में? भरूच, भरूच नामक जिला है। तो गुजरात के भरूच जिले के दाहेज नामक स्थान पर Gujarat chemical port terminal company limited की स्थापना की गई है। तो दाहेज में तेल, पेट्रोलियम उत्पादों एवं रसायन के आयात और निर्यात एवं भंडारण की जो सुविधा है वो विकसित की गई है। क्योंकि वहीं पर देखिए, जब ये Gujarat chemical port terminal company limited की स्थापना की गई तो इसके लिए ये जितने भी केमिकल हैं, यानी कि तेल हुआ, पेट्रोलियम उत्पाद, ये रसायन, ये सभी के आयात निर्यात को यहाँ से किया जा रहा है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं। नेक्स्ट है, भारत का कौन सा पत्तन लौह अयस्क निर्यात करने वाला सर्व प्रमुख पत्तन है? सर्व प्रमुख पत्तन है। विकल्प आप सभी के सामने है। ऑप्शन यहाँ पर ए सही हो जाता है, मरमुगांव। मरमुगांव भारत का एक प्रमुख बंदरगाह है और ये किस राज्य में स्थित है अभी मैंने आपको बताया, गोवा में है। तो उन्नीस से लेकर के अब तक भारत के समुद्री व्यापार में इसने बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है और इस पत्तन से लौह अयस्क का निर्यात विशेष रूप से किया जाता है। लौह अयस्क का विशेष रूप से किया जाता है। और ये किस टाइप का बंदरगाह है? ये प्राकृतिक बंदरगाह है। कैसा है? प्राकृतिक बंदरगाह है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन है, भारत के किस बंदरगाह द्वारा सबसे अधिक मात्रा में लौह अयस्क का निर्यात किया जाता है? विकल्प के अकॉर्डिंग आपको चूज करना है। मरमुगांव अगर आपको मिल गया तो आप फटाक से टिक लगा सकते हैं, फटाफट से टिक लगा सकते हैं। तो विशाखापत्तनम और मरमुगांव, तो भारत के दक्षिणी गोवा जिले में स्थित है मरमुगांव और ये विशाखापत्तनम आंध्र प्रदेश का है। आंध्र प्रदेश का विशाखापत्तनम और गोवा का ये मरमुगांव ये लौह अयस्क के निर्यातक बंदरगाह है। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट है, भारत के निम्नलिखित बंदरगाहों में से कौन सा ओडिशा तट पर स्थित है? ओडिशा के तट पर हल्दिया, मुंबई, पारादीप या विशाखापत्तनम। ऑप्शन यहाँ पर हमारा सी सही हो जाता है, पारादीप। तो पारादीप बंदरगाह ओडिशा तट पर स्थित है और ये ओडिशा के जगत सिंहपुर जिले में स्थित है। जिला कौन सा है? जगत सिंहपुर जिला। ठीक, चलिए आ जाते हैं अगले क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा जा रहा है, किर्लोस्कर समूह जो भारी एवं हल्के मशीन उपकरणों का उत्पादन करता है, ये कौन सी कंपनी है? जर्मनी की कंपनी है, ग्रेट ब्रिटेन, फ्रांस की कंपनी, भारत की कंपनी। ये ऑप्शन डी सही हो जाता है, ये भारत की कंपनी है। किर्लोस्कर समूह जो भारी और हल्के मशीन उपकरणों का उत्पादन करती है, पुणे में है ये स्थित है। ये जानते रहिए कहाँ पर है ये किर्लोस्कर, ये पुणे में स्थित है और ये एक भारतीय कंपनी है। कैसी कंपनी है? भारतीय कंपनी है, जिसकी स्थापना कब हुई? 1988 में, 1988 में हुई थी। और किसके द्वारा की गई थी? तो आपको बता दें यहाँ पर लक्ष्मण राव, लक्ष्मण राव किर्लोस्कर के द्वारा। किसके द्वारा? लक्ष्मण राव किर्लोस्कर के द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। कब? 1980, सॉरी, 1888 में। ध्यान दीजिएगा 1888, 1888 में। क्लियर है? ये है। अगर मैंने 19 बोल दिया तो इसे करेक्ट कर लीजिए, 1888 में की गई थी लक्ष्मण राव किर्लोस्कर के द्वारा। और कहाँ पर है ये कंपनी? पुणे में है। और कैसी कंपनी है? भारतीय। और यहाँ पर क्या काम होता है? तो भारी और हल्के मशीन उपकरणों का उत्पादन किया जाता है। ठीक है, तो फ्रेंड्स यहाँ पर आज के क्वेश्चन हो जाते हैं कंप्लीट, जो कि पूरे परिवहन से रिलेटेड थे और साथ साथ में पत्तन भी हम लोगों ने देखा, पत्तन परिवहन, इन सभी से जो बहुत ही ज़्यादा सेलेक्टेड और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे वो मैंने आप तक पहुँचाए हैं। और सारे क्वेश्चन आपको ऐसे नॉर्मल नहीं लगे, यूनिक लगे हैं, स्टैंडर्ड लगे हैं और कहीं भी इतने डिफरेंट क्वेश्चन का कलेक्शन आप कहीं पर भी नहीं पा सकते हैं। तो N C E R T, S C E R T और डिफरेंट एग्जाम्स में जो क्वेश्चन पूछा गया होता है, किस तरीके का क्वेश्चन इसमें आता है, तो सब कुछ हम यहाँ पर कवर करते हैं। इस तरीके से फिर वीडियो हम बनाते हैं और जिसमें बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है और माइन्यूट ऑब्जर्वेशन के साथ क्वेश्चन तैयार किया जाता है। तो चलिए एक बार जल्दी से करेंगे फटाफट से super fast revision. Super fast revision का ये पर्पज़ होता है कि जो भी आप लोगों ने पढ़ा फटाफट से तुरंत रिवाइज कर लिया जाए। कोई भी चीज़ आपकी मेमोरी में तभी फिट होती है जब आप लोग रिवाइज करते हैं। तो रिवीजन की क्लास भी यहीं पर हम आपको फटाफट से प्रोवाइड करा देते हैं। तो चलिए, राजस्थान का वह राष्ट्रीय राजमार्ग जो स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना और पूर्वी पश्चिमी कॉरिडोर दोनों का हिस्सा है, विकल्प यहाँ पर हमारा कौन सा सही हो जाता है? विकल्प बी सही हो जाता है, राष्ट्रीय राजमार्ग 76।
निम्नलिखित में से कौन सा एक स्वर्णिम चतुर्भुज से जुड़ा नहीं है? विकल्प आपका यहाँ पर डी सही हो जाता है, नागपुर। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित नगरों में से स्वर्णिम चतुर्भुज एवं पूर्व पश्चिम गलियारा के मिलन बिंदु पर स्थित है। ऑप्शन बी उदयपुर। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा नगर राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या सेवन पर स्थित नहीं है? ऑप्शन यहाँ पर डी सही हो जाता है, कोयम्बटूर। क्वेश्चन अगला है, राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या दो किन दो नगरों को जोड़ती है? ऑप्शन बी दिल्ली कोलकाता को। भारत के किस क्षेत्र में पक्की सड़कों का घनत्व सर्वाधिक है? ऑप्शन बी प्रायद्वीपीय पठार में। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित किस प्रदेश में रेल मार्ग का सबसे बड़ा जाल बिछा हुआ है? Option C Uttar Pradesh. Konkan railway निम्नलिखित राज्यों में से किस राज्य से नहीं गुजरती? Option B Kerala. Ganga नदी नौ परिवहन हेतु उपयुक्त है। ऑप्शन यहाँ पर यहाँ पर ऑप्शन सी सही होगा, इलाहाबाद से हल्दिया तक। ठीक है, चलिए नेक्स्ट का हमारा क्वेश्चन है, निम्नलिखित समुद्री बंदरगाहों में से कौन भारत के पश्चिमी तट पर अवस्थित नहीं है? पश्चिमी तट पर। ऑप्शन बी विशाखापत्तनम, ये पूर्वी तट पर है। निम्नांकित पत्तनों में से कौन लैगून पर विकसित किया गया है? Option A Kochi. Kozhikode बंदरगाह भारत के किस प्रदेश में स्थित है? ऑप्शन बी केरल में। अगला क्वेश्चन है, जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह किस राज्य में स्थित है? Option B Maharashtra. Bharat में निम्न में से कौन सबसे बड़ा रसायन सामग्री के आयात निर्यात वाला बंदरगाह बन रहा है? Option D Dahej. Bharat का कौन सा पत्तन लौह अयस्क निर्यात करने वाला सर्वप्रमुख पत्तन है? ऑप्शन यहाँ पर हमारा सही हो जाता है मरमुगांव। अगला क्वेश्चन, भारत के किस बंदरगाह द्वारा सबसे अधिक मात्रा में लौह अयस्क का निर्यात किया जाता है? ऑप्शन डी विशाखापत्तनम और मरमुगांव। विशाखापत्तनम आंध्र प्रदेश में है। भारत के निम्नलिखित बंदरगाहों में से कौन सा उड़ीसा तट पर अवस्थित है? ऑप्शन यहाँ पर हमारा सही हो जाता है, कौन सा है? उड़ीसा तट पर। विकल्प यहाँ पर हमारा सही हो जाता है सी पारादीप। अगला क्वेश्चन है, किर्लोस्कर समूह जो भारी एवं हल्के मशीन उपकरणों का उत्पादन करता है। ऑप्शन डी सही हो जाता है, ये भारत की कंपनी है। तो फ्रेंड्स इसी के साथ ही आज की क्लास हो जाती है कंप्लीट। हम लोगों ने सभी क्वेश्चन को डिटेल में देखा, एक क्वेश्चन के साथ आपके कई क्वेश्चन तैयार हुए और लास्ट में हम लोगों ने सुपर फास्ट रिवीजन भी कर लिया। चलते हैं आज के सवाल की तरफ। आज का सवाल आप सभी के लिए।
आज का सवाल आप सभी के लिए, निम्नलिखित किस प्रदेश में रेल मार्ग का सबसे बड़ा जाल बिछा हुआ है? महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, उत्तर प्रदेश या पश्चिम बंगाल? विकल्प कौन सा सही होगा आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएंगे। और आपका एक न्यू चैनल है Munmun Vlogs, जिस पर हम आपको कुछ ना कुछ मोटिवेशनल वीडियो, कुछ ना कुछ एक्टिविटी और या लाइव सेशन के साथ ज़रूर मिल जाते हैं। तो चैनल के साथ बने रहिएगा। जब भी आपको मूड फ्रेश करना हो, जब भी कुछ आपको सीखना हो, तो आप लोग उसे ओपन करके वीडियोज़ देख सकते हैं। तो मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। और यहाँ पर चैनल का नाम लिख देते हैं Munmun Vlogs, ठीक है, जिसके लिंक भी हम आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे। और आप लोग पढ़ते रहिए एनर्जी के साथ, हिम्मत के साथ पढ़ते रहिए, पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए, सफलता ज़रूर मिलेगी। इसी के साथ ही मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। तब तक ले good bye and take care, thank you so much, love you all, जय हिंद। और हाँ, जाते जाते वीडियो को लाइक और दोस्तों में शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें, ठीक है। Thank you so much, love you all.